हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास टेंथ के सामाजिक विज्ञान के अर्थशास्त्र के उपभोक्ता अधिकार चैप्टर के आगे हम बताएँगे। लास्ट वीडियो में हमने बताया कि कुछ ऐसे कारण थे जिन्होंने उपभोक्ता आंदोलन को जन्म दिया और वो उपभोक्ता आंदोलन के उत्तरदायी मूल कारण थे। तो उसी में हम आगे आपको बताएँगे कि 1985 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने कुछ ऐसे उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम पारित किए और उससे जो उपभोक्ताओं की वकालत करने वाले वकील थे उनको भी एक सशक्त माध्यम मिल गया। और इसी के अंतर्गत कुछ चीज़ें ऐसी जो हमारे हमारे स्वास्थ्य को या हमारे परिवार को डायरेक्टली प्रभावित करती हैं, उनके लिए मानकीकरण का उपाय किए गए। तो इसी के अंतर्गत सरकार ने, जैसे हमने एलपीजी का आपको बताया था, जो हम रसोई गैस का इस्तेमाल करते हैं, तो एलपीजी के लीक होने के खतरों से बचाने के लिए ऐसे कानूनी व्यवस्था की और ऐसे मानकों का पालन करने के लिए कंपनीज को कहा। और इसके अलावा जो वैवाहिक कार्यक्रम हैं या सिनेमा घर हैं या बहुत बड़े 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 मॉल्स हैं, तो उनमें अग्निकांड होने से बचाव के तरीकों को अपनाने का इन जो मालिक थे इनके, उनको आदेश पारित किया। और इसके अलावा जो मल्टी स्टोरीज बिल्डिंग थी उनमें भी, या मल्टी स्टोरीज बिल्डिंग है उनके अंदर जो लगी हुई लिफ्ट है या उनके अंदर के जो आवास हैं उनमें भी अग्निशमन से यानी कि आग को बुझाने के उपायों को रखने का आदेश पारित किया और उनके जो सुरक्षा के उपाय किए जा सकते हैं वो सारे लागू किए जाएं, इस पे भी उन्होंने सख्ती की। उसके बाद जो औषधियाँ हमने आपको बताया था कि औषधियों पे लेबलिंग कुछ और होती थी, उनके अंदर जो वस्तु होती थी वो उतनी उत्तम क्वालिटी की नहीं होती थी। तो इसमें सरकार ने ये इन औषधि कंपनियों को आदेश दिया कि उसमें वो निर्माण की तिथि यानी कि मैन्युफैक्चरिंग डेट और उसकी एक्सपायरी डेट ये ज़रूर मेंशन करें और उसके साथ साथ उसके अंदर क्या क्या कंटेंट हैं इसको भी मेंशन करें, जिससे कि लोग उसके बारे में पूरी जानकारी रख सकें और चिकित्सकों के द्वारा कोई भी भूल या लापरवाही उनको देने में ना हो। इस तरीके के कुछ मानक बनाए गए जिनके जिनको कंपनियां लागू करें और जो गुणवत्ता वो वस्तु की बता रहे हैं वही गुणवत्ता उपभोक्ताओं तक पहुंचे, इसके लिए तमाम तरह के नियम बनाए गए। और उसके ही अंतर्गत ये भी एक कार्यक्रम चलाया गया कि इन नियमों की जानकारी उपभोक्ताओं को भी दी जाए, जिससे कि वो ये जान सकें कि उनको भी जब वस्तु खरीदनी है या जब वो किसी ऐसी जगह पे जा रहे हैं तो वो इन मानकों को ठीक से परख सकें और ये जान सकें कि यहाँ पर वो मानक सही तरीके से हैं या नहीं है। तो आप लोग देखते होंगे कि जब आप लोग मॉल्स में जाते हैं या सिनेमा घरों में जाते हैं तो वहाँ अग्निशमन के यंत्र रखे रहते हैं। तो ये ये सब इसी के अंतर्गत हुआ। पहले इस तरीके की व्यवस्थाएं नहीं होती थी, तो इसके कारण बहुत बड़े-बड़े कांड हुए हैं और जहाँ भी इनकी लापरवाही होती है तो आप आज भी देखते हैं कि ऐसे कांड होते रहते हैं। तो जब ऐसे कांड होते हैं तो जो भी उपभोक्ता है वो उपभोक्ताओं न्यायालयों न्यायालयों में जाकर के इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर सकते हैं और अपना जो भी हानि हुई है उसका कंपनसेशन ले सकते हैं। तो आज का आपका टॉपिक यहाँ पे ख़त्म होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको धीरे-धीरे ये बताएंगे कि किस तरीके के अधिकार उपभोक्ताओं को दिए गए हैं। धन्यवाद।